Hello everyone, welcome to Ann Art by Anju. आज मैं आपको लेके आई हूँ वृन्दावन के निधिवन में। जानकार मानते हैं कि इस जंगल में भगवान श्री कृष्ण का वास है, इसलिए हर कोई यहाँ की मिट्टी को सर माथे लगाना चाहता है। ये वो जगह है जहाँ आकर विज्ञान भी रुक जाता है, बसती है सिर्फ भक्ति और श्रद्धा। निधिवन में मौजूद पंडित बताते हैं कि हर रात भगवान श्री कृष्ण के कक्ष में उनका बिस्तर सजाया जाता है, दातुन और पानी का लोटा रखा जाता है। जब सुबह मंगला आरती के लिए पंडित उस कक्ष को खोलते हैं तो लोटे का पानी खाली, दातुन गीली, पान खाया हुआ और कमरे का सामान बिखरा हुआ होता है। पौराणिक मान्यता है कि निधिवन बंद होने के बाद यदि कोई छिपकर रासलीला देखने की कोशिश करता है तो वह पागल या अंधा हो जाता है। वहाँ मौजूद पशु पक्षी भी शाम होते ही वन छोड़ देते हैं। ये है ललिता कुंड। एक दिन रात में रास रचाते हुए राधा की प्यारी सखी ललिता को प्यास लगी। तब श्री कृष्ण जी ने अपनी बांसुरी से ललिता कुंड की खुदाई की। यहाँ पेड़ों की शाखाएँ ऊपर की ओर ना बढ़ के बराबर में बढ़ती हैं, नीचे की ओर बढ़ती हैं। ये सारा तुलसी का वन है। ये वो जगह है जहाँ पे श्री कृष्ण जी रोज़ रात में राधा और अब गोपियों के साथ रास रचाने आते हैं। आज भी लोग इस स्थान पर नृत्य करते हैं। निधिवन का रहस्य आज तक कोई नहीं जान पाया। यहाँ के जो आसपास घर हैं, उन लोगों ने उस तरफ खिड़कियाँ नहीं लगाई हैं। ये उन लोगों की समाधि है जिन्होंने यहाँ रुकने की कोशिश की। ये है निधिवन की कहानी। मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।